ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤ ਨਾ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਫਗਵਾੜਾ ਦੇ 10 ਸਾਲਾ ਬੱਚੇ ਨੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪੱਧਰ ਤੇ ਹੋਏ ਗੀਤਾ ਕੰਠ ਮੁਕਾਬਲੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾ ਇਨਾਮ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਅੰਦਰ ਚਾਹੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲ, ਉੱਥੇ ਸਿਰਫ ਹਿੰਦੀ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਹੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਬਿਨਾਂ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਾਏ ਜਾਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ 10 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਇਸ ਪ੍ਰਤੀਯੋਗਤਾ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾ ਸਥਾਨ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਸ ਪ੍ਰਤੀਯੋਗਤਾ ਵਿੱਚ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚੋਂ 30 ਦੇ ਕਰੀਬ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਹਿੱਸਾ ਲਿਆ ਸੀ। ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਬੱਚੇ ਨਾਲ।
हाँ।
अमृत बंधु।
कौन से क्लास में हो क्या एज है?
फिफ्थ क्लास में हूँ टेन ईयर्स एज।
ये जो कंपटीशन हुआ है कहाँ पे हुआ है किस चीज़ का कंपटीशन था और इसमें कितने पार्टिसिपेट थे क्या प्राइज़ आपको मिला इसमें?
ये भगवत गीता का कंपटीशन है और इसमें ट्वेंटी थर्टी थे बच्चे।
हम्म, कहाँ पे हुआ ये कंपटीशन?
ये बनारस में।
क्या इसमें क्या क्या आपको जजेस ने क्या पूछा है और अ, आपका क्या पोजीशन क्या रही है इसमें और क्या प्राइज़ क्या मिला है इसमें?
जजेस ने मुझे इसमें से गीता के श्लोक पूछे हैं और इसमें से प्राइज़ मुझे अमाउंट मिले हैं।
इसमें से तो इसमें कैसे जज ने सिलेक्ट कैसे किया क्योंकि बता रहे थे कंपटीशन काफ़ी टफ टफ था तो सभी को कम्प्लीटली आते भी थे तो कैसे जज ने कैसे चूज़ कैसे किया है इसमें पोजीशन कैसे चूज़ की है इसमें अ, गीता के श्लोक जो सुने हम अ, सीधे सुने या बीच में सुने कैसे उन्होंने कंपटीशन में आपको पूछा है?
उन्होंने बीच में से संख्या भी पूछी है और उसके कौन से अध्याय का श्लोक है वो पूछा है।
हम्म हम्म
उन्होंने ऐसे पोजीशन उन्होंने की फ़र्स्ट सेकंड थर्ड फ़र्स्ट को गोल्ड मेडल सेकंड को सेकंड को सिल्वर मेडल थर्ड को ब्राउन मेडल ऐसे किया।
हम्म। तो वो अ, कौन से स्टेट के थे बच्चे जो और आए हुए थे जिनका ये अ, मिला है जिनको गोल्ड मेडल वगैरह?
कोई केरला के थे जम्मू के थे हिमाचल के ऐसे।
हम्म
जैसे इसको गीता सारी कंठस्थ है पूरी गीता इसने याद कर रखी है। हम कहीं से भी कोई भी श्लोक इसको पूछेंगे तो ये वहीं से शुरू कर कर करके तब तक बोलता रहेगा जब तक हम इसको रोकेंगे नहीं।
हम्म। अच्छा सर आप ये बता दीजिए इसमें कितने अध्याय कितने हैं गीता में टोटल?
तो गीता में टोटल अठारह अध्याय हैं और सात सौ श्लोक हैं संस्कृत में और उसमें से कुछ श्लोक दो लाइन के हैं और कुछ श्लोक चार लाइन के भी हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो मिला करके इसको आप किसी भी श्लोक का पहला शब्द बोलेंगे केवल तो उस शब्द को लेकर के ये आगे बोलता जाएगा।
अब जैसे ये कंपटीशन हुआ था आप भी साथ में गए थे तो कितना टफ कंपटीशन इसने माना है या कितनी क्योंकि यहाँ पे पंजाब में आप अ, अ, रहते हो पंजाब बिलोंग करते हो किसी भी स्कूल में या ये लैंग्वेज ही नहीं है कही जाए तो संस्कृत का सब्जेक्ट ही नहीं है।
जी। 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 जी।
तो कैसे इसको आप स्टडी करवाते हो, कितना इसको टफ लगता है, क्योंकि ये लैंग्वेज अपनी नहीं है, हरियाणा में तो है, स्टेट एक मानते हैं जैसे कंपटीशन, तो कितनी प्रैक्टिस की कितनी ज़रूरत पड़ी है इसको, तो कंपटीशन कैसा रहा वो?
जी। कंपटीशन तो बहुत टफ था वहाँ पर, और वैसे लैंग्वेज टफ नहीं है, इसको कोई ऐसा बहुत टफ नहीं रहा। पहले पहले ज़रूर थोड़ा सा कठिनाई महसूस हुई, परंतु धीरे धीरे वो धीरे हैबिचुअल हो गया और बहुत आसानी से इसने पूरी गीता कंठस्थ कर ली। और पहले यह कंपटीशन हुआ था स्टेट लेवल पे, जिसमें हर स्टेट से एक एक बच्चा जो फर्स्ट आया था उसमें से एक बच्चा चुना गया जिसने उस स्टेट का प्रतिनिधित्व किया नेशनल लेवल पर। तो पंजाब से, पंजाब में क्योंकि लोग संस्कृत नहीं पढ़ते हैं तो यहाँ से ज़्यादा अभ्यर्थी नहीं थे, कैंडिडेट्स नहीं थे, तो इसलिए हरियाणा और पंजाब दोनों को एक कोलैबोरेट करके एक टीम बनाई गई और वहाँ से एक बच्चा चूज़ किया गया जिसने हरियाणा पंजाब दोनों ही प्रदेशों का संयुक्त रूप से प्रतिनिधित्व किया, जिसमें लगभग तीस के करीब पूरे हरियाणा से उनतीस बच्चे थे और एक यह पंजाब से था। तो उन तीस बच्चों में लगभग ये फर्स्ट आया। तो इसने हरियाणा और पंजाब दोनों का मिलकर के आगे वहाँ जा कर के पार्टिसिपेट किया। वहाँ पर <clears throat> अम्बाला में एक सनातन धर्म एसडी कॉलेज है, वहाँ पर यह कंपटीशन हुआ था स्टेट लेवल का, जिसमें यह फर्स्ट आया। और उसके बाद बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है, बी एच यू बनारस में, वहाँ पर यह कंपटीशन हुआ जिसमें केरला, कर्नाटका और महाराष्ट्र, गुजरात, हर स्टेट से एक एक बच्चा आया था कंपटीशन के लिए। तो वहाँ पर कंपटीशन बहुत टफ था। उन्होंने बीच बीच में से पहले जैसा बताया कि एक शब्द बोलते थे, उसको लेकर के आगे आपने गीता पूरी सुनानी थी, और जितने भी कैंडी वहाँ पे पार्टिसिपेंट्स थे उनमें से इसकी उम्र सबसे कम थी। तो जो फर्स्ट, जो उसमें से पांच बच्चे उन्होंने अंत में चूज़ किए जो सबसे बेस्ट थे, और उसमें से फिर उन्होंने कंपटीशन क्योंकि काफ़ी टफ था तो उसको डिसाइड करने के लिए उन्होंने और कठिन करते हुए शब्द ना बोल करके केवल बीच में से दसवां अध्याय का ग्यारहवां श्लोक सुनाए, पंद्रहवां श्लोक सुनाए, तेरहवें अध्याय का सत्रहवां श्लोक सुनाए, संख्या के आधार पर भी उन श्लोकों को सुना और उल्टे क्रम से, व्युत्क्रम से भी उन श्लोकों को, गीता के श्लोकों को सुना। तो इसमें कुछ बच्चे थे जो लगभग पंद्रह साल के थे, बीस साल के थे, जिनको गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल मिला है। और उसके अतिरिक्त जो बच्चे थे पांच, उन्होंने उनमें से प्रथम श्रेणी का पुरस्कार जो इक्वल उसी रैंक में थे, उन पांचों बच्चों को प्रथम श्रेणी मान करके फर्स्ट प्राइज़ दिया है, जिसमें अमाउंट वो अकाउंट में डालेंगे और बाकियों को जो उसमें से भी जो संख्या के आधार पर भी जानते थे उनको गोल्ड, ब्रॉन्ज और सिल्वर मेडल दिया है। जैसे यहाँ पर आया तो उन्होंने बोला, मुक्त संगो अनहम वादी
मुक्तसङ्गो नहं वादी धृत्युत्साहसमन्वितः सिद्ध्यसिद्ध्योर्निर्विकारः कर्ता सात्विक उच्यते। रागी कर्मफलप्रेप्सुर्लुब्धो हिंसात्मको शुचिः हर्षशोकान्वितः कर्ता राजसः परिकीर्तितः। अयुक्तः प्राकृतः स्तब्धः शठो नैष्कृतिकोलसः विषादी दीर्घसूत्री च कर्ता तामस उच्यते।
एवं सततयुक्ता ये।
एवं सततयुक्ता ये भक्तास्त्वां पर्युपासते। ये चाप्यक्षरमव्यक्तं तेषां के योगवेत्तमः।